दक्सिन एश्या में इस्थित हिंदु राष्ठ नेपाल सांत और सैशुनु देश है इस हिमाल्य राष्ठ की गिंती उन मुलकों में भी होती है जो कभी किसी देश का गुलाम नहीं बने पर अभी यह बीते दिनों की बाते हो चुकी है नेपाल के उत्तर में इस्थित्वत जो चीन का स्वैत सासी परदेश है अब इसी रास्ते से चीन ने अपना निवेश नेपाल में बढ़ाना सुरू कर दिया है यह चीन की किसी तरह की चाले है यह तो भविस्य में पता पाकिस्तान के उन जिहादियों का परवेश नेपाल में बढ़ रहा है जिन की दरश्टी में हर गैरी सलामी काफिर है यह असूर जानते है कि मुगल सल्तनते कबरों में दफन हो चुकी है और जंग के बल पर धर्म का परसार अब मुश्किल है इसलिए इन्होंने एक ने हतक भारत के सैसस्त्र सीमाबल्दुवारा भारत नेपाल की सीमा रुपई डिया से पांच मासून नेपाली लड़कियों को कष्टडी में लिया गया था। इन्हीं नेपाली लड़कियों से जानकारी मिली की, इन्हें अपने प्रेम जाल में फस कर इन्हें क्वेत भेजा जा रहा था, जहां इनसे साधी करने और अच्छी नोगरी का लालच भी दिया गया था, इस कांड में जिस वेक्ति का नाम प्रकास में आया, उसका नाम दिपक खत्री बता आगा है पर खास बात यह है कि इन लड़कियों को डिपक खत्री ने अपने जिस गाउं का पता दिया था वहाँ इस नाम का कोई आदमी नहीं मिला पर मामला यहां तक नहीं है जिस खेल का परदफास अब हुआ है वे पाकिस्तानी चरम पंथियों के निर्देशन पर करती रही है इसकी वज़े भी है भारत और नेपाल की खुली सीमाई जहां बे रोक टोक एक दूसरे के देश में जाया जा सकता है पाकिस्तान के लिए यही मुफीद है लगबग 3 करोड की जन संख्या वाले नेपाल में 81.3 फिस्दी हिंदू है दूसरे नंबर पर करने का सिर्यंतर रच रही है पाकिस्तान से दो तरीके से जिहादी लोग नेपाल में गुशते हैं इनमें एक है जमात का विकल्प जबकि दूसरा चोरी चुपे एंट्री करना वैसे भी पाकिस्तानी कोम इस मामले में महरत हासिल रखती है नेपाल में आने के बाद यह सात की तरफ कूच करते हैं जायन के ठाट बाट देखकर हिंदू लड़क्या इनके मह पास में फस जाती है उसके बाद शुरू होता है इनका असली खेल यह चरमपन्थी लोग उन्हें या तो खाडी देशों के रास्ते पाकिस्तान में बेज देते हैं या फिर खाडी देशों में ही सेखों को बेज दिया जाता है इस काम में इस्थान्य चरमपन्थी नेपाली मुस्लिफ बड़ी भूमे का निबाते हैं नेपाल में तेजी से सीर उठारा इसलामी संग नेपाल अब अपना काफी विश्तार कर चुका है बड़ी बात यह है कि रियाज भठकल के भाव के बल पर पाकिस्तान से आने वाले चरमपन्थी तत्वों को नेपाली नागरिकता दिलाने का काम भी करता है खास बात यह है कि पाकिस्तान मयामार और बंगला देश के हजारों मुसल्मानों को गैर कानुनी रूप से नेपाल में घुसपैट कराकर यह संगठन मुसल तरीके से उन्हें मुसलमान बना लेते हैं पिछले साल नेपाल की कई हिंदू लड़कियों ने इस लवज याद का परदाफास किया था रूपाई D से पकड़ी गई लड़कियों की कानी नहीं नहीं है यह खेल तो खुले आम नेपाल में बरसू से चल रहा है या मुसलिब जन संख्या हिंदों के मुकाबले एक ठीज़ी तेजी से बड़ी है आने वाले कुछी सालों में यह लोग नेपाली बोद्दों को पीछे चोड़कर दूसरे नंबर पर आ जाएंगे इस पष्ठ है पाकिस्तान की ISI जिस परकार नेपाल को अपना अड़ब बना रही है और यहुदी और हिंदों आसा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपसे सिगर बेट होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जै जवान जै किसान जै हिंद वन्दे मातरम